दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं अंगूटा चूसने से बच्चे को क्या-क्या नुकसान होते हैं दोस्तो सायद ऐसा कोई वेक्ती ही होगा जिसने किसी बच्चे को अंगूटा चूसते हुए कभी न देखा हो अक्सर बच्चों में यह सुरुवात में सामानने होता है लेकिन यदि आपके बच्चे की यह आदत उसके चार साल के होने के बाद भी बने हुई है तो आपको डोक्टर की सला लेनी चाहिए वैसे आपको कोशिस तो यह करनी चाहिए कि आपके बच्चे में है आदत आते ही आप तुरंत ही इसे किसी तरह चुड़वा दे क्योंकि यदि आपका बच्चा लगातार अंगूटा चूसता है तो इससे उसे काफी नुकसान होता है आईए जानने की अंगूटा चूसने से बच्चे को क्या-क्या नुक्सान होते हैं छोटे बच्चे दिन पर यहां वहां खेलते रहते हैं कोई पीचीज हाथ में उठा लेते हैं और मूँ में डाल लेते हैं ऐसे में हानिकारक बैक्टीरिया और वाइरस अंगूटा चूसने के साथ उनके मूँ में जाकर उन्हें बीमार कर सकते हैं मूँ में अंगूटे के दबाव से बच्चे के दात गलत दिसा में मुड़ जाते हैं जिससे कई बार वे टेड़े मेड़े उबढ़ खाबढ़ वे बहार की तरफ उबरे भी निकलाते हैं अंगूटा चूसने से दातों में बैक्टीरिया तेजी से पनपने लगते हैं और बैक्टीरिया एचिड का निर्मान करते हैं जो दात को खोकला वे कमजोर कर देते हैं वे कई बार इने गला देते हैं जिससे दातों में सडन भी आ सकती हैं बच्चे के पेट में इनफेक्शन हो सकता हैं अंगूटा चूसने से बच्चे की भूक मर जाती हैं जिसका उनकी सेहत पर बूरा असर पड़ता हैं बच्चे के दात बाहर की ओर निकलाते हैं, होट मोटे होकर लटक जाते हैं, मुझ खुला रहने की आदत पड़ जाती हैं, एक ही हाथ का अंगोटा चूसने के कारण वह अंगोटा पतला हो जाता हैं, फिर जब बच्चा उसी हाथ से लिखना सुरू करे तो उसे लिखने में तकलीप हो सकती हैं, दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगाओ तो उसे लाइक करे और जादा से जादा से यर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें